हाई स्टुजेंस वेलकम तो आइग्जाम भी आइम करन सर्दाना क्वांट का एक बहुत ही इंपोरेंट टॉपिक है इस पर्सेंटेज वोटर्स और इलेक्शन से रिएक्शन है एक्जाम में हमेशा रेपीट होते हैं सो आईए एक कोशन देखते हैं इसके उपर तो इस इस अपर इन विलेज सेवंटी परसंट रिजिस्टर्ड वोटर कास्ट देर वोट्स इन दा इलेक्शन तो इलेक्शन हुआ दो लोगों के बीच में जिसमें सेवंटी परसंट वोट्स ही डेले थे only two candidates were there A and B and A won the election by 400 वोट्स तो जो A है वो B से 400 वोट्स से जादा जीता है had A received 12.5% less votes अगर A को 12.5% कम वोट्स मिलते हैं तो फिर result tie हो जाता है तो अभी तो यह 400 से जादा जीत रहा था लेकिन अगर A को हम 12.5% less वोट्स देते हैं तब फिर इन दोनों में tie हो जाता है तो आपको बताना है how many registered voters were there total registered voter यहाँ पर बताने हैं सुबर पहले आपको normal तरीका बताता हूं और उसके बाद मैं आपको इसका shortcut बताता हूं तो हम let कर लेते हैं कि जो A है उसके A जो है वो 400 वोट से जादा जीता है let कर लेते हैं A के वोट X है तो B के पास 400 less वोट है क्योंकि A यहाँ पर 1 है A जीता है तो उसके पास जादा है B के पास 400 वोट कम है now if A received 12.5% less वोट तो अगर आप इसमें से 12.5% माइनस कर देंगे तो अब यानि कि उसके पास है सिरफ 87.5% तो सीधा आप 12.5 माइनस कर दीजिए 87.5% वोट जाता है अब जो है इसके वोट B के वोट के साथ equal हो जाता है तो B के वोट कितमे थे X-400 लेकिन यह जो यहाँ पे ह A का शेर कम किया है 12.5% यह फिर B को मिलेंगे क्योंकि टोटल वोट तो उतने ही है जितने A को कम मिलेंगे उतने ही B को यहाँ जादा मिलेंगे तो यहाँ हमने 12.5 कम किया है यहाँ 12.5 एड कर दिया है तो अब हम क्या देखते हैं सिरफ X वाली टर्म देख लेते हैं यह 12.5%-400 अब X वाली टर्म को एक तरफ ले जाते हैं तो 1,1 2.5 में से 18.87.5 माइनस कर दिया तो 25% of X की जो वेल्यू है वो आपके पास आ गई 400 इसको माइनस करके 25% आया और 25% जो है X by 4 हो गया यहां से आपको X की वेल्यू मिल गई कितनी 1600 इस एक वोट कितने है 1600 और B को कितने वोट मिले है 1600 माइनस 400 तो यह होग है 1200 तो अगर आप इन दोनों को एड कर देंगे तो दोनों की वोट होगे 2800 यह option A है पर यह मतलगाएगा आप से पूछा है how many registered voters are there तो यह जो दोनों के वोट आया है 2800 यह 70% है total registered voters का 70% registered voters ने वहापे वोट दिया यानिकि यह जो value आई ह यह 70% के equal है 2800 के तो आप यहां से 100% निकाल सकते हैं यहां से 1% की value 40 आजाएगी और 100% की जो value है वो 40 into 100 आपका answer आजाएगा 4000 तो final answer है 4000 यह तरीका था student जो normal equation से करते हैं आई है अब इसका shortcut पड़ते हैं तो देखिए यहां पर A के जो वोट है 12.5% less हो रहे हैं तो माल लेत हैं कि A के जो वोट थे 12.5% अगर आप देखे हैं तो यह fraction होता है 1 by 8 तो हमाले थे एक वोट जो थे वो पहले 8 थे तो अब जो इसके वोट है वो कितने होगे 8 में से 1 8 यानि कि 1 कम हो गया तो अब कितने रह गया 7 वान 8 था तो 8 में से 1 कम हो गया यानि कि अब रह गया 7 तो अब जो है यह tie हो जाता है इसका मतलब अब जो B की value वो भी फिर 7 होगी क्योंकि अब यह दोनों वोट equal हो जाते हैं इसका मतलब B की value भी 7 होगी और जितने वोट हमने यहां पे कम किये उतने यहां पे add हुए होंगे इसका मतलब हम यह कह सकते हैं यहां A कम हुआ है तो यहा portion में दिया हुआ है कि वो तो 400 unit से जीता है 400 वोट से जीता है तो two unit की value जो है वो 400 है तो one unit की value कितनी हो गई 200 यहां से आपको बताना था how many registered voters are there तो अगर आप देगें A और B का जो total है 8 plus 6 तो आपको 14 unit की value मिल जाएगी यह आगया 2800 one unit 200 है तो 14 कितना हो गया 2800 अब यह दोनों के वोट आ गया 2800 लेकिन यह 70 परसेंट आया दोनों के वोट जो उनको वोट डले थे 70 परसेंट है तो यहां से 100% की value आप निकाल सकते हैं पहले 1% निकाल लेंगे 1% की value आपके 40 आ गई तो 100% की value कितनी आ गई 4000 यह आपका answer आ गया student यह question बहुत जादा important है जो मैंने आपको अभी कराया तो मैंने आपे थोड़ी सी digits चेंज की हैं इसका अंसरा बताइए initially 80% registered voter वहाँ पे vote डालने के लिए आते हैं जिसमें 2 candidate हैं यह और भी उसके बीच में यह election होता है और फिर से ए 400 vote से जीता है इस time अगर A के vote हम 100 by 9% 100 by 9 11.11% होता है यानि की 1 by 9 student अगर A को 100 by 9% less vote मिलते हैं तो tie हो जाता है सेम कुर्शन है बताइए total registered voter कितने है और आइग्जाम पी के mock test practice करते रहिए thanks a lot